आज के इस वीडियो में हमारा टॉपिक है ComputerFundamental के इस कोर्स में Supercomputer क्या होता है। कोई भी टीचर जल्दी इस टॉपिक को कवर नहीं करते हैं, बस ऐसे ही बोल देते हैं Supercomputer एक स्पेशल computer होता है, लेकिन आपको जानना चाहिए कि एक्चुअल में ये क्या काम करता है, किस लिए इसे यूज़ किया जाता है, कहाँ इसे यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Supercomputer is a special type of computer, ये सब बोलते हैं, वो तो आपको भी पता है, तभी तो इसका नाम है Supercomputer. लेकिन ये करता क्या है, whose computing speed is thousands of times more than the personal computer present in our homes. जो भी हम अपना पीसी यूज़ करते हैं हमारे घर में, उसके स्पीड से अगर हम तुलना करें Supercomputer के स्पीड की, तो वो थाउजेंड्स ऑफ टाइम ज़्यादा होता है Supercomputer का स्पीड। ठीक है, इसी वजह से तो इसका नाम है supercomputer. It can do even the biggest task in a few seconds which our normal computer can not do. बड़ा से बड़ा टास्क आप इसमें परफॉर्म करिए Supercomputer में, सेकंडों में करके दे देगा, जो कि हमारा नॉर्मल computer नहीं कर सकता। ठीक है, टाइम लेगा पर करेगा। तो यहाँ पे हम आपको एग्जाम्पल के थ्रू ही समझाते हैं। मान लीजिए हम यहाँ पे एक computer सिस्टम बनाए, ये क्या है, ये है हमारा पीसी यानी पर्सनल Computer जो हम घर में यूज़ करते हैं। अब अगर यहाँ पे हम एक और computer बना देते हैं, ये क्या है, यही तो है हमारा Supercomputer. तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है हम आपको समझाते हैं। सबसे पहले तो इसका साइज कम होता है, छोटा होता है, और इसका साइज एक रूम के बराबर होता है। ठीक है, और इसका स्पीड इतना ज़्यादा होता है कि ये सोच भी नहीं सकता। तो इसका यूज़ कहाँ किया जाता है Supercomputer का, बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन यूज़ करते हैं, जैसे हो गया हमारा नासा, उसके बाद एक और हो गया इसरो। इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन में Supercomputer यूज़ किया जाता है, जहाँ पे पल पल की इंफॉर्मेशन चाहिए होती है साइंटिस्ट लोगों को। जैसे एग्जांपल के लिए कंसीडर करिए कि नासा ने क्या किया, एक मिसाइल लॉन्च किया। अभी मिसाइल का लाइव अपडेट क्या है, मिसाइल किस स्पीड से कहाँ जा रहा है, अभी कहाँ पे प्रेजेंट है, वो सारी इन्फॉर्मेशन लाइव साइंटिस्ट को चाहिए। तो Supercomputer ही दे सकता है मिसाइल की लाइव अपडेट। लेकिन अगर वही लाइव अपडेट जो नासा ने मिसाइल लॉन्च किया हुआ है, वही लाइव अपडेट अगर हम अपने इस computer से देखें कि मिसाइल कहाँ है, तो हमारा computer क्या दिखाएगा, मिसाइल मानी, मान लीजिए कि एक्चुअल में मिसाइल क्रैश कर गया है, लेकिन हमारा ये पर्सनल Computer लाइव अपडेट में दिखाएगा कि मिसाइल अभी भी उड़ रहा है। ठीक है, मिसाइल को कुछ नहीं हुआ। जबकि Supercomputer फट से बता देगा कि मिसाइल अगर क्रैश कर गया तो बोल देगा कि क्रैश हो चुका है, उड़ रहा तो बोलेगा उड़ रहा है। लेकिन इसका स्पीड कम होने की वजह से ये मिसाइल क्रैश हो चुका है, फिर भी ये दिखाएगा कि मिसाइल अभी भी सक्सेसफुली जा रहा है अपने टारगेट पे। ठीक है, तो ये डिफरेंस होता है Supercomputer और पर्सनल Computer में। अभी आपको कुछ पॉइंट्स याद रखने चाहिए दोनों के बारे में। Supercomputers are mostly used for scientific and engineering applications. Scientific applications और इंजीनियरिंग एप्लीकेशंस के क्षेत्र में Supercomputer का यूज़ किया जाता है। हमने आपको एग्जांपल देके समझाया भी।
सेकेंड पॉइंट क्या है, the performance of a super computer is measured in flops. Floating point operations per second में इसकी स्पीड होती है supercomputer की, जबकि हम जो नॉर्मल computer यूज़ करते हैं उसका स्पीड होता है एम बी पी एस, ठीक है। तो इसके मुकाबले ये बहुत ज़्यादा है ये स्पीड supercomputer का। आई थिंक यहाँ पे एम आई पी एस होगा, ठीक है, millions of instruction per second हमारा पर्सनल computer का स्पीड होता है, जबकि supercomputer का ये floating point operations per second होता है। अभी थर्ड पॉइंट क्या है, supercomputer uses Linux operating system. जो भी supercomputer होता है ना वो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में चलते हैं, जनरली वो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में ही रन करते हैं, ठीक है, क्योंकि इसकी स्पीड काफ़ी ज़्यादा होती है, कमांड बेस पे काम होता है पूरा। अगला पॉइंट है C D C six thousand six hundred was the world first super computer. दुनिया के पहले supercomputer का नाम था सी डी सी छः हज़ार छः सौ, ठीक है। एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है, इसे याद रखिएगा। Seymour Cray invented the super computer, और ये साइंटिस्ट का नाम है या फिर इंजीनियर का नाम है जिन्होंने supercomputer को इन्वेंट किया था, बनाया था। अगला पॉइंट है super computer was made in 1964 में पहला supercomputer बना था, ठीक है। Fugaku is the world most powerful super computer, दुनिया का सबसे पावरफुल supercomputer का नाम है फुगाकू, ठीक है, ये बात भी आप याद रखिएगा। अभी यहाँ पे अपने इंडिया के लिए प्राउड की बात किया है कि Param 8000 was the first Indian super computer, जो कि 1991 में ये क्रिएट किया गया था, बनाया गया था, ठीक है। तो वो supercomputer और पर्सनल computer में एक और अंतर होता है कि supercomputer का जो प्राइस होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, हम नॉर्मल इंसान उसे परचेस नहीं कर सकते। साथ ही साथ उसे परचेस करने के लिए हमें लाइसेंस भी चाहिए supercomputer के लिए, जबकि नॉर्मल computer कोई भी कभी भी कहीं भी यूज़ कर सकता है। तो ये वीडियो आप लोगों ने बहुत दिनों से रिक्वेस्ट किया कि प्लीज़ बनाइए, इसीलिए मैंने सोचा कि आज हम supercomputer के बारे में ही आपको बता देते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए।